हेलो दोस्तो स्वाधत है आपका टू वर्ड सक्सिस में और इस वीडियो में आज हम डिसकस करेंगे 15 important questions जो की आपके हर एक exam में पूछे जाते हैं और आने वाले जो आपके exam हैं उनमें भी पूछे जाएंगे और उनसे साथ में देखेंगे जो उनसे जुड़े हुए related facts हैं जो की काफी important है तो चलिए शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को सबसे पहला question है कि rocket कि सिद्धान पर कारिय करता है तो rocket जो सिद्धान पर कारिय करता है वो है सम्में संडक्षन सम्में संडक्षन और सम्में को हम कहते हैं P से denote करते हैं इसको और P is close to होता है M into B अब देखेंगे सम्में संडक्षन पर ये कारिय करता कैसे है तो देखो P is close to होता है M into B mass into velocity या कहें द्रव्यवान into wave अब देखो जैसे हमारा rocket यहां से launch होता है प्रत्वी से और वो उपर की तरफ बढ़ता जाता है तो उसका जो इंधन है वो कम होता जाता है इंधन उसका फुकता जाता है जलता रहता है और वो कम होता रहता है यानि कि जो mass है वो कम होता रहता है लेकिन दूसरा जो factor है velocity वो बढ़ता रहता है ठीक है तो आप देखो यह घट रहा और आपको समझ में आ गया होगा कि सम्मेख संदक्शन कैसे रहता है ठीक है और रोकेट से एक कोश्चन कभी-कभी ऐसे पूछ ले जाता है कि रोकेट की सिद्धान पर कारे करता है और उसमें उप्षन में आपको सम्मेख संदक्शन नहीं मिलेगा तो तब आपको क्या करना ह तो आपको मिलेगा option के अंदर newton का third low हाँ उसमें मिलेगा आपको newton का third low और वो क्यों मिलेगा क्योंकि newton के जो third low है वो क्या कहता है कि हर एक किरिया अपने बराबर की पिरती किरिया रखती है तो जैसे rocket उपर उड़ता है और उसमें से निकलती है high velocity gases gases निकलती है जलती हुई gases निकलती है और जो नीचे की तरफ को निकलती है और जो force नीचे की तरफ gases को लेकर आता है उसी को वो उपर बढ़ा देता है rocket को तो ये चीज आपको समझ में आ रहा होगा जो मैं आपको कहना चाहरा हूँ जैसे rocket उपर बढ़ता है, gases नीचे की तरफ निकलती है और उसकी जो पृति किरिया होती है, वो rocket को आगे की तरफ धकेलती है आगे की तरफ push देती है, motion देती है तो चलिए अगला question देखते है दूसरा question है कि उत्पलावता का जो सिध्धान्त है वो किस ने दिया तो ये दिया है आर्कमडीज ने और इस सिध्धान्त में क्या बताया गया है कि अगर हम किसी वस्तु को एक द्रव के अंदर ड़ोते हैं तो वो अपने आयतन के बराबर जो जल है या फिर कोई भी लिक्विड है उसको बहार कर देगा अपने आयतन के बराबर तो आप इसको याद रखेंगे और next question देखें किसी ध्वनी श्रोत की आवर्ती में होने वाला परिवर्तन क्या कहरा है क्या उसका मतलब कारण क्या होता है तो यह होता है डोपलर effect ठीक है डोपलर प्रभाव जैसे आपने कभी देखा होगा कि रेल की city अगर हम station पर खड़े हैं तो उधर से अगर rail आ रही है सेटे क्या है है तो हमें ऐसा लगता है कि रेल की city की अवाज है वो बढ़ रही है और जब हम station पर खड़े होते हैं और rail आगे की तरफ चली जाती है रेण आगे की तरफ चली है और वो रोरन देती है city हो जाती है तो अब हमें लगता है कि rail की जो CT की आवाज है वो कम हो रही है तो actual में वो कम तो होती रही है और वो effect होता है स्रोता और जो दूसरा source है उसके बीज की बढ़ती हुई दूरी बढ़ती हुई distance की वज़े से ये effect होता है और इस effect को हम नाम देते हैं Doppler effect तो ये आप याद रखेंगे ब्रह्मान प्रसारित हो रहा है ठीक है यह किस ने बताया तो ये बताया था Edwin Hubble ने और Edwin Hubble जो है ये 1929 में इन्होंने बताया और ये California एक युनिवरसिटी है जिसका नाम है Wilson Wadsala में ये कार्य करते थे Edwin Hubble और महां से इन्होंने ये research की और बताया कि जो ब्रह्मान है वो प्रसारित हो रहा है और किस तरीके से बताया चलो मैं इसको आगे slide में समझा लेता हूँ आप देखें यहाँ पर है Hubble's Log मैंने आपको थोड़ा सा ब्रह्मान का ये picture लिया है अब देखेंगे इन्होंने क्या बताया कि जो red shift की तरफ अगर किसी हमारी जो मंदाकनी होती है आपको पता होगा कि ब्रह्मान के अंदर लाको करोडो मंदाकनी है तो मंदाकनी हमारे से ज दूर होती जा रही है यह समझाया था Hubble's ने और इन्होंने क्सिधान पर बताया इसमें इन्होंने डोप्लर जो सिध्धान था उसी को इन्होंने लिया इसमें दो चीजे होती है बहुत बड़ा concept अपने आपने लेकिन आप छोटा सोट में समझेगा इसमेंगे दो चीजे हो बात करें यह बिलू है आप इहां पर देख रह니 कर्शर पर तो अगर यह इस तारा रही है तो यह हमारे पास तो इतनी भी कोई किनी हमसे दूर है वह उतनी ही तेजी से हम तो यह सारी छुद्स जो थी धैं फबल्स ने हम को समझाई और यह कम की गई थी यह की चीज आप सोगल के के उसे सबसे पहले किस्ट ने दिया था कैपलर ने निए ओर रहा है और जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं कि जो ded लानेट मूस इन एलप्स विद दा सन एट दा फोकस तो सूर्य की चारो तरफ इलप्टिकल ग्रह में सारे जो ग्रह हैं वो चक्कल लगाते हैं और बाकी की यह आपको दो जो लो हैं आप से कोई पूछेगा ने फिर भी आप इनको एक बार थोड़ा सा पढ़ लिए प्रत्व प्रत्वी तरह उतल गagar लेंस में और बाकी प्रत्वी जो देखल तरह की क्रिया होती हैं और एक होती हैं नाविक तो नाविकिये सलियन में क्या होता है कि दो छोटे कन दो छोटे एटम आपस में मिलकर एक बड़ा एटम बनाते हैं तो उसे कहते हैं नाविकिये सलियन और जब एक बड़ा नाविक दो छोटे एटम में तूर जाता है तो उसे कहते हैं नाविकिये विखंडन तो सूरिये पर हीलियम जो है तो सूरिय की जो उर्जा का स्रोथ हम बात करें तो वो होता है दो हाइड्रोजन मिलकर एक हीलियम बनाते हैं तो आप से कभी पूछा जाए कि सूरिय की उर्जा का स्रोथ क्या है तो वो हाइड्रोजन है और वहाँ पर क्या होता है नाव के सलियन और नाव के विखंडन आप समझ गए होंगे नाव के विखंडन पर कारी करता है परमाणू बंज होते हैं वो नाव के विखंडन पर कारी करता है नेक्स्ट कुछिन देखेंगे लो ओफ लोटिंग का सिध्धान किस ने दिया तो लो ओफ उसमें इंजेक्शन जहर का इंजेक्शन लगा के ये चीज लोगों को समझाईती कि देखे जैसे जहर के इंजेक्शन से मनुष्य की डैथ हो जाती है उसी तरीके से अगर हम किसी पोधे में जहर का इंजेक्शन लगा देते हैं तो वैसे ही पोधे की भी डैथ हो जाती है वो विनों ने इसकी खोर्ज कियी थी, इस चीज के बारे में बताएं था, किसी चालक के सीरो के बीच विभांतर, उसमें बहने वाली धारा के समाः अनुपाती होता है, तो ये किसका नियम है, ये नियम है ओम का नियम, तो V is close to ओम का नियम से, ये definition से ये हमारा पॉर्मुला बन करते हैं तो यह करते हैं तो यह करते हैं पासकल लोग पर और पासकल क्या होता है कि किसी इस्थितिक जो द्रव होता है उसके अंदर इन्जेक्शन को बेश् chopped लिए उसके अंदर आपकोWOT से डालिते हैं। और कि यह सेम प्रेशर आपने आ जेसे बंद कीया हुआ है। उसकोद लगाता है। तो य जो चीज है ऐसे ही काम करता है ब्रेक के अंदर ब्रेक के अंदर ब्रेक के अंदर वा sub कि इरोजोन हो जाएगा महाँ पर स्थिंग हो जाएगी महाँ पर लीकविड हम यूज करते हैं महाँ पर कफित अलगे उस पर जात運न है जैसे ही दबाते हैं इत hatred श्यको الذ América जाता है जाता है वह महाँ पर इस सिद्धान पर काम करते हैं पसकल लोग पर काम करते हैं प्रतियास्था सीमा के अंदर प्रति बल सदेव विक्रती के समा अनुपाती होता है तो ये नियम है हुख का नियम है और ये देखिए आप फॉर्मूला यहां से इसका ड्राइब कर सकते हैं सबसे पहले एक हमारी इस्प्रिंग थी जो की अनिस्ट्रेस्ट प्रत लाध जगा दिया है और वह अपनी स्थिती से एक्स डिस्प्लेश हो गई है फिर हमने बल almode दोगना कर गया है तो जो जिस्टेश और वहीं बढ़ गई है और यहां इहां से देखिंगे हमने फोस को डाबल किया तो इस्टेंस थी स्टेक्स तैस्टी वह भी डबल हो पर क्या हता है इस प्रिंग को तरफ लगाएगी ग्राम हमस्तामाने कोसिश करेगी अब बैक फॉर्स लगाती है और जो हमने फॉर्स लगा रहा है और इस प्रिंग का फॉर्स ऊपर की तरफ है तो यह एक दूसरे के अपोजित होते हैं इसी वजह से यह minus sign जो आप देख रहे हैं यह minus sign इसी को indicate करता है कि जो force spring लगा रही है वो opposite direction में है और जो यह x हुआ है इसी को कहते हैं विकरती यानि कि change in dimension जो dimension में change हुआ है उसी को कहते हैं विकरती प्रतिय किरिया के विपरीत और बराबर होता है यह क्या कहलाती है न्यूटन का तीसरा नियम इसको हम थोड़ा सा correct करना चाहेंगे कि प्रतिय किरिया के विपरीत और बराबर होती है जो दूसरी प्रतिय किरिया होती है ठीक है तो यह न्यूटन का तीसरा नियम है और हमने इस और यह पूछा जाएंगे तब तक मौसन नहीं होगा जब हमारा एक्षन उसके जो रियक्षन फोर्स है उससे ज्यादा हो जाएगा तो वहां पर मोसन हो जाएगा वो चीजे हमारी तरफ खीचने लगें दूसरा कोशिन आप से यहां पर यह पूछा जाता है कि अगर आप कभ पर काम करती है तो यह भी न्यूटन के ही नियम पर काम करती है जैसा कि आप यहां पर देख रहे होंगे फिगर में जैसे ही यह आगे की तरफ आदम दरता है तो इसका पैर पीछे की तरफ इस पर रियक्षन लगाता है और इसका एक्षन किस तरफ है आगे की तरफ और रिय सब्सक्राइब कर्यारी काता है तो मैं आपके कैसे विखन्दन के varis ऐसे विखन्दन के साथ में आगर हमहां पर देखे करता ह्एिदि होाइव न बिदे करते हैं और उनमें moderator के रूप में, मंदक के रूप में यूज होता है, भारी जल या फिर ग्रेफाइट की छड़ हम उनमें यूज करते हैं दिये की बत्ती में तेल का चड़ना किसी धान पर कारिय करता है, तो यह होता है केसी कातू, ठीक है केसी कातू पर काम करता है, आप इसमें कन्फियूज ना करें कि यह किसी और सिधान पर कारिय करता है, यह केसी कातू करता है, और एक एक जमपल और होता है केसी कातू का, वो ह नीचे का पानी उपर ना आए और वो पानी वास्प ना बनकर उपर उड़े सूरिये से वो बचा लेते हैं उपर की परक न लिया है उन्हें तोड़कर ताकि पानी नीचे से उपर ना आए तो यह भी एक कैसी कार्ट का ही उधारन है तो यह थे 15 जो मुझे आपने मुझे मैं आपके साथ में डिस्कस करें यह वीडियो आपको कैसी लगी तो आप जरू बताएगे कमेंट करके और लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आए और आप हमारे साथ नए है तो सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी वीडियो आप तक पहुंचते रहें थैंक्स सोबाच लिए में रापको साथ लेडियो आपको साथ रची उन दीजिए यह तो कर दीजिए कर दीजिए कर दीजिएस रहें वीजिए पहुंचते अपको चाल